देख लो Chouapl, देख लो Chouapl रे सब बड़ा बडेरा, सब बड़ा बडेरा आओ जी, सब लोग लुगाया आओ जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
देख लो Chouapl, देख लो Chouapl रे सब बड़ा बडेरा, रे सब बड़ा बडेरा आवो जी, सब लोग लुगाया आवो जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
Chouapl देखने वाला सबला दर्शकों ने राम राम सा। भाई आपनो जो शरीर है बीने स्वस्थ रखनो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और शरीर का सभी अंग सही तरीके से काम करे बी के लिए आपने खान पीन को ध्यान रखना पड़े है, अपनी दिनचर्या को ध्यान रखना पड़े है, आपनो कितनो कितनो व्यायाम करना है, के के चीज की मात्रा में खानी है, भी सब चीज़ा को ध्यान रखना पड़े है। अपना शरीर में इतना सारा अंग है भी हर चीज़ के लिए, हर अंग के लिए अलग अलग चीज़ा की रिक्वायरमेंट हो सके है। तो आप आप बात करा हाँ गुर्दा की कि गुर्दा अपना शरीर के लिए एक अभिन्न अंग भी है और बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है, बी की देखभाल आपा किया करा, क्योंकि अगर गुर्दा में थोड़ी सी भी परेशानी आ गई तो अपना पूरा शरीर हिल जावे है, पूरा शरीर में थोड़ी थोड़ी परेशानी आ जावे है, कभी अपने शरीर में सूजन भी आ सके है, पेशाब की परेशानी हो सके है। तो भाई इसलिए ही आज की Chouapl लेकर आए हैं गुर्दा संबंधी परेशानी कारण व निवारण का ऊपर, और चर्चा करने के लिए पधारे हैं डॉक्टर राकेश शर्मा जी, जो कि गुर्दा एवं मूत्र रोग विशेषज्ञ है। डॉक्टर साहब थाको बहुत बहुत स्वागत करा है Chouapl में।
Chouapl के सभी दर्शकों को मेरा भी राम राम नमस्कार।
डॉक्टर साहब जी हाँ, आज आप चर्चा कर रहे हैं गुर्दा का बारे में, जो अपने शरीर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। थासे आज सबसे पहले आज जानना चाहा कि भाई गुर्दो अपने शरीर में के के काम करे है।
गुर्दा अपने शरीर का बहुत इम्पोर्टेंट अंग है। ये अपने शरीर के जो भी अवशिष्ट पदार्थ होते हैं, अपने शरीर की मेटाबॉलिज्म जो होती है, जिसमें प्रोटीन की जो मेटाबॉलिज्म होती है, उसके बाद जो अवशिष्ट पदार्थ बनते हैं जैसे यूरिया, क्रेटिनिन, इनको बाहर निकालने का काम गुर्दा करता है।
हम्म।
अपने शरीर के जितने खनिज लवण हैं, मिनरल्स हैं, उनकी मेटाबॉलिज्म, उनका पूरा बैलेंस रखने का काम गुर्दा करता है। अपने शरीर के अंदर वाटर बैलेंस, इवन खून बनाने का काम के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट इरिथ्रोपोइटिन करके एक हार्मोन होता है, उसका भी जो प्रोडक्शन है वो गुर्दे के अंदर होता है। तो गुर्दा अपने शरीर का बहुत महत्वपूर्ण अंग है। हाँ,
तो डॉक्टर साहब जी हाँ, कि गाड़ी में इंजन सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो सके, तो आप यूँ कह सका कि गुर्दो भी अपने शरीर में एक तरह से इंजन ही है, जो भी खराब चीज़ें हैं शरीर से बाहर निकाले हैं और जो अच्छी अच्छी चीज़ें हैं शरीर के लिए इकट्ठी कर रखे हैं।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। ये अपने शरीर रूपी जो इंजन है उसका एक बहुत महत्वपूर्ण भाग है। आप यूँ समझ सकते हैं मोटरसाइकिल साइलेंसर को अगर किसी ने बंद कर दे तो मोटरसाइकिल नहीं चल सकती।
नहीं चलेगी।
तो बस वो किडनी का भी यही काम है कि शरीर की जितनी भी गंदगी है उसको बाहर निकालने का काम किडनी करती है, गुर्दा करता है।
गुर्दों कर सके। तो आपने शरीर ने बिल्कुल ठीक रखना है तो गुर्दों की भी आपने खासी देखभाल आपने करनी पड़ेगी। डॉक्टर साहब, कई बार सुनने में आया है कि आम बीमारी हो गई है भाई, गुर्दा में सूजन आ गई है, किडनी में सूजन आ गई, इको के कारण हो सके है?
बिल्कुल बिल्कुल। बेसिकली अपने शरीर में दो गुर्दे होते हैं। गुर्दों से नली निकल के जिसको यूरेटर बोलते हैं वो पेशाब की थैली यानी ब्लैडर में जाती है और वहाँ से फिर बाहर निकलती है।
जी।
उसके रास्ते में अगर कहीं भी कोई रुकावट आ गई तो उसमें गुर्दे में बैक प्रेशर चेंजेस से यानी कि आगे दबाव पड़ रहा है तो पीछे फुलावट आ जाएगी। या आप यूँ समझ सकते हैं कि एक मोटर चल रही है, उसके आगे का पाइप अगर ब्लॉक हो गया तो क्या होगा, वो मोटर फूलने लग जाएगी और जलने लग जाएगी, वो ख़राब हो जाएगी।
हम्म। फूलने लग जाए। जी जी।
तो सूजन का मतलब इसको बोलते हैं हमारी भाषा में हाइड्रोनेफ्रोसिस। वो नीचे से लेकर के ऊपर तक कहीं भी रुकावट हो, जैसे पथरी की वजह से हो सकती है, कोई गांठ की वजह से हो सकती है। जैसे मैं अगर उदाहरण दूं, जैसे बच्चों में आगे की चमड़ी ब्लॉक कर देती है, जिसको फाइमोसिस बोलते हैं, उसके लिए उस चमड़ी को हटाने का ऑपरेशन करते हैं। तो अगर वहाँ से ब्लॉकेज हो गई, अंदर जो मूत्र नलिका होती है उसमें कोई पथरी फंस गई या उसके अंदर मांस बढ़ गया, जैसे बुजुर्ग लोगों में प्रोस्टेट की समस्या होती है, उसमें प्रोस्टेट की वजह से दबाव बन जाता है और वो गुर्दों में सूजन आ जाती है। फिर ऐसे पेशाब की थैली में अगर कोई पथरी आ गई जो उसको पेशाब को रोक रोक देती है, यानी उसके बहाव को रोक देती है, तो सूजन आ जाएगी। या किसी भी कारण से अगर गुर्दे का फ्लो रुकता है, बहाव रुकता है, तो गुर्दे में सूजन आना शुरू हो जाती है।
जी।
ये अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है कि अपन को तुरंत डॉक्टरी सलाह, चिकित्सा सलाह की आवश्यकता है।
आवश्यकता पड़ सके है कि भाई आपने जो भी बहाव को एरियो है, जी हाँ आप बात कर सका कोई नली है बी में अगर पानी जम गयो है तो धीरे धीरे काई जम जाएगी और वो खराब हो जाएगा।
खाना बजाओ।
यहाँ ही आपने गुर्दा भी है, अगर सही तरीके से काम कर रहे हैं, आपने सही तरीके से सही समय पर सही मात्रा में पेशाब भी आ रहे हो तो अपना गुर्दा सही है। लेकिन अगर थोड़ी सी भी आपने परेशानी हो तो लापरवाही नहीं करनी चाहिए और डॉक्टर साहब ने ज़रूर दिखाना चाहिए। डॉक्टर साहब, गुर्दा में संक्रमण का कारण के के हो सके हैं?
किडनी इन्फेक्शन यानी कि गुर्दों में संक्रमण के वैसे तो बहुत सारे कारण हैं, लेकिन महिलाओं में ये थोड़ा संक्रमण ज़्यादा पाया जाता है।
हम्म।
उसका कारण होता है कि महिलाओं की जो मूत्र नलिका होती है वो छोटी होती है, वो चार सेंटीमीटर की होती है। तो बाहर से जो इन्फेक्शन, जो बॉडी के बाहर से जो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होते हैं, जिसको यूटीआई बोलते हैं, वो महिलाओं में संक्रमण की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है।
जी। हम्म।
इसका ज़्यादातर अगर अपन कोई उसमें ऑब्स्ट्रक्शन हो गया, रुकावट हो गई हो, कोई पथरी फंस गई हो या उसमें मांस बढ़ गया हो, कभी-कभी अपन जैसे टॉयलेट्स यूज़ करते हैं वो प्रॉपर क्लीनिंग नहीं होती है, तो उससे भी महिलाओं में संक्रमण की संभावना ज़्यादा रहती है।
हम्म, हम्म, हम्म।
आ, कई बार जो इंटरकोर्स करने के बाद में भी ये इन्फेक्शन की दर ज़्यादा हो जाती है, वो इन्फेक्शन स्प्रेड होकर के गुर्दों तक भी पहुंच सकता है। दूसरी बात, कुछ फैक्टर्स होते हैं, जैसे अगर पेशेंट को मधुमेह है यानी डायबिटीज़ है, उसमें इन्फेक्शन की रेट बहुत ज़्यादा रहती है। दूसरी बीमारियां होती हैं जैसे कैंसर है या किसी इम्यूनिटी की वजह से वीक है, तो उसमें गुर्दों में संक्रमण होने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है।
बढ़ सके।
और ये संभावना जब और भी ज़्यादा बढ़ जाती है जब उसमें जब ये, जैसे आपने पूछा कि गुर्दों में सूजन, तो गुर्दों में सूजन है इसका मतलब जैसे आप सोचो कि अगर कोई बहता पानी और एक तालाब रुका हुआ तालाब है, अगर रुका हुआ पानी होगा तो उसमें बैक्टीरिया फल्मिनेंट होंगे, ग्रोथ होगी, संक्रमण ज़्यादा बढ़ेगा।
हम्म। जी जी। बढ़ सके
तो कहीं भी अगर रुकावट अगर गुर्दे के फ्लो में, गुर्दा यूरिन बना रहा है, गुर्दा एक मोटर है, वो जो यूरिन बनाता है उस यूरिन में अवशिष्ट पदार्थ है और कुछ पानी है, तो उस उस फ्लो में अगर कहीं रुकावट आई तो वो संक्रमण अंदर गुर्दे में फैलेगा ही।
फैल जाए
और उसके साथ में अगर डायबिटीज़ है, दूसरी बीमारियां हैं, तो बॉडी की इम्यूनिटी पावर वीक है, तो वो संक्रमण बहुत जल्दी शरीर में फैलेगा।
शरीर में पड़ सके है।
जी
तो यूँ कह सका कि भाई साफ सफाई को भी आपने पूरा पूरा ध्यान रखना है कि जिया कि अभी डॉक्टर साहब ने बताया कि भाई आपने गुप्तांग की भी सफाई आपने सही समय पर सही तरीका से करनी चाहिए, क्योंकि ज़्यादा मतलब महिलावा में जो संक्रमण का कारण है वो आई हो सके कि अगर साफ सफाई नहीं है तो संक्रमण फैल कर आपका गुर्दा तक भी जा सके।
बिल्कुल।
डॉक्टर साहब, कहीं आप यूँ मान सका कि महिलावा में ज़्यादा गुर्दा की परेशानी होवे पुरुषा के बदल?
नहीं, ऐसा नहीं है, ये लगभग समान ही रहती है, क्योंकि पुरुष का अपना अलग बीमारियां हैं महिलाओं में। हाँ, संक्रमण की दर महिलाओं में थोड़ी ज़्यादा होती है, कारण कि उनका जो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, उनकी जो मूत्र नलिका वो छोटी होती है, तो बाहर से इन्फेक्शन आने की संभावना ज़्यादा रहती है।
महिलाओं में ज़्यादा ज़्यादा हो सके।
लेकिन गुर्दे की जो समस्याएं हैं वो पुरुषों में भी उतनी ज़्यादा रहती है, कारण कि जैसे मैं अगर पथरी का एग्जांपल दूं, पुरुष लोग बाहर काम करते हैं, खेतों में ज़्यादा काम करते हैं, आउटस्टैंडिंग में ज़्यादा काम करते हैं, तो पसीने के द्वारा पानी ज़्यादा बाहर निकलता है, गुर्दों को पानी बाहर निकालने के लिए कम मिलता है, तो उनका यूरिन थोड़ा गाढ़ा हो जाता है, तो पथरी बनने की संभावनाएं पुरुषों में ज़्यादा रहती है महिलाओं के बनिस्बत।
हम्म। बढ़ जाती है।
इसी तरह से पुरुष लोग हैं वो स्मोकिंग ज़्यादा करते हैं, बीड़ी तम्बाकू भी ज़्यादा लेते हैं, तो तम्बाकू की वजह से होने वाले कैंसर की संभावनाएं पुरुषों में ज़्यादा रहती हैं।
हम्म।
तो समस्याएं तो पुरुषों और महिलाओं में दोनों में ही रहती हैं, बराबर से,
बराबर सी हैं, लेकिन बीको तरीको अलग हो सके है और बीको कारण भी अलग हो सके।
कारण भी अलग हो सके।
डॉक्टर साहब, अपन बार बार बात करें हैं पथरी की, जो कि गुर्दा की सबसे ज़्यादा परेशानी वाली बात है कि अगर गुर्दा में पथरी हो गई तो आपने बहुत ज़्यादा दर्द भी हो सके है, कहीं आपने पेशाब में रुकावट भी आ सके है। तो आपसे आ ही जानना चाहा कि भाई अगर गुर्दा में पथरी होवे है तो बीको कारण क्या हो सके है?
गुर्दे में पथरी कारण तो अपन को ढूंढना ही चाहिए। कारण इन्फेक्शन की वजह से पथरी बनती है और पथरी की वजह से इन्फेक्शन हो सकता है, तो एक कारण ये है।
अच्छा।
अगर कहीं रास्ते में रुकावट है, जैसे मैंने बताया कि आगे जैसे चमड़ी ब्लॉक हो गई, अंदर का मांस बढ़ गया, प्रोस्टेट बढ़ गया, या जो गुर्दे की जो नली आती है उसमें सिकुड़न हो गई, तो कहीं भी अगर रुकावट होगी तो वहाँ यूरिन ठहरेगा, ठहरेगा तो उसमें पथरी बनने की संभावना रहती है।
हम्म।
कुछ मेटाबॉलिक कारण भी होते हैं, कुछ लोगों के कैल्शियम ज़्यादा एक्सक्रीट होता है, हाइपर कैल्सीयूरिया होता है, यानी कि कैल्शियम ज़्यादा छन रहा है किडनी के अंदर, उसकी वजह से भी हो सकता है।
हम्म।
फिर कुछ लोग पानी कम पीते हैं, पानी कम पिएंगे तो किडनी को अवशिष्ट पदार्थ निकालने के लिए जो एक माध्यम होता है वो कम बनता है।
वो कम मिले।
आप ऐसे समझ सकते हैं जैसे फिटकरी बनती है। फिटकरी कैसे बनती है कि एक गाढ़ा चीनी का घोल होता है और वो एक धागे के ऊपर धीरे धीरे वहाँ जमना शुरू हो जाता है।
हम्म हम्म।
गुर्दे में पथरी भी लगभग इसी तरह सैचुरेशन, हाइपर से सुपर सैचुरेशन मेथड से बनती है कि उसमें कोई इन्फेक्शन की वजह से कोई छोटा सा नीडस यानी कुछ एक आ, कुछ भाग बना और उसके चारों तरफ कैल्शियम ऑक्सलेट या मैग्नीशियम या इस तरह के जो लवण है वो धीरे धीरे उसमें जमना शुरू हो गए।
जमना शुरू कर दिया है।
तो इस तरह से कारण ये जो पानी कम पीना, खान पान का ध्यान नहीं रखना, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कारण है। रास्ते में कहीं रुकावट आना, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कारण है। या कई बार कुछ कैंसरस ग्रोथ बन जाती है, उसके ऊपर भी पथरी का अगर मार्ग में अवरोधक आएंगे फ्लो के, तो वहाँ भी पथरी बनने की संभावना ज़्यादा रहती है।
हम्म हम्म हम्म। संभावना हो सके। डॉक्टर साहब, संभावना तो आपने पता चल गई, कारण पता चल गया कि अगर आप पानी कम पीवा या खानो समय पे नहीं खावा या आपने शरीर की ऐसी कोई प्रतिक्रिया है जिससे कि आपने कैल्शियम इकट्ठे हो रहे हैं, मैग्नीशियम इकट्ठे हो रहे हैं, तो आप में पथरी हो सके है। लेकिन डॉक्टर साहब, इन्हें रोकवा के लिए आप क्या कर सका हाँ, क्या क्या आपने खान पीन में रखा कि के के सावधानी बरता कि भाई इतनो आपने खानो है और इस तरीका से खानो है?
पथरी बनने से रोकना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर पथरी बन जाती है और वो रास्ते को रोक रही है तो तो उसको निकलवाना पड़ेगा।
जी।
लेकिन अगर पथरी अभी छोटी भी है, साइज़ में छोटी है और अभी मतलब नहीं बनी है, उसको रोकना है, तो उसके लिए डाइटरी फैक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। उसमें अगर सबसे ज़्यादा क्रेडिट अगर जाता है वो जाता है पानी को।
हम्म।
आप पानी एक अच्छी क्वालिटी का पानी पी रहे हैं और वो इतनी सफिशिएंट मात्रा में पी रहे हैं। अब इसके लिए भी एक प्रश्न हो सकता है कि अपन कितना पानी पिए कि वो अपने शरीर के लिए सही हो।
हम्म।
भाई एक जो खेत में काम कर रहा है मजदूर है उसको पानी, और एक जो घर के अंदर रह रहा है उसका पानी की मात्रा दोनों की अलग अलग होगी।
हम्म।
वो उसका पसीने के द्वारा निकल रहा है और वो उसका पसीना इतना निकल नहीं रहा, तो उसकी दोनों की जो आवश्यकताएं हैं वो अलग अलग हैं।
जी।
वो हमें कैसे पता लगे? उसका एक छोटा छोटा सा एक अपन इसको ऐसे समझ सकते हैं कि गुर्दे को नॉर्मली इतना पानी चाहिए कि वो ढाई लीटर यूरिन बना सके, यानी कि वो 2500 एम एल यूरिन 24 घंटे के अंदर वो अगर बना रहा है तो अपना गुर्दा बिल्कुल फर्स्ट क्लास है, पथरी बनने की संभावनाएं बहुत नगण्य है। अब ये कैसे पता चले कि 2500 एम एल पेशाब करना है?
यही मैं आपसे पूछना चाह रही डॉक्टर साहब, आपने बता तो दी मात्रा, लेकिन आप जांचा किया
हाँ, अब इसके इसके लिए क्या होता है कि हमें जनरली डेढ़ सौ एम एल पे हल्की सी इच्छा होती है और तीन सौ एम एल पे एक अच्छी इच्छा हो जाती है कि पेशाब करके आना है।
करके
यानी कि एक बार में एक स्वस्थ आदमी पेशाब करके आता है तो उसका तीन सौ एम एल के आसपास वो यूरिन वॉइड करके आता है, पेशाब करके आता है, पुरुष हो या महिला हो। नॉर्मल अपने पेशाब की थैले की कैपेसिटी चार सौ से पाँच सौ एम एल की रहती है, तो तीन सौ एम एल अगर अपना यूरिन अपन एक बार में आदमी वॉइड करके आता है।
हम्म।
तो उसमें आप 2500 में 300 का भाग देंगे तो लगभग आठ बार आता है। तो अगर एक आदमी 24 घंटे में आठ बार पेशाब करके आ रहा है, इसका मतलब वो बराबर पानी पी रहा है।
पी रहा है, सही है।
अगर आपने ये देखोगे कि सुबह से लेकर शाम तक मैं एक ही बार या पेशाब करने जा रही हूँ या जा रहा हूँ, इसका मतलब हमने पानी कम पिया है।
कम पिया है,
तो ये तो हो गई कि अपन पानी बराबर पी रहे हैं कि नहीं पी रहे, कि अपन बराबर मात्रा में। कई बार ऐसा होता है बीमारी की वजह से पेशाब तो बार बार जा रहे हैं, दस बार चले गए लेकिन खुल के पेशाब नहीं आया तो मात, मात्रा कम है।
मात्रा कम है,
तो मतलब पेशाब करने के बाद आपको संतुष्टि मिल रही है कि हाँ मेरा पूरा पेशाब हो गया है, तो इसका मतलब आप स्वस्थ हैं और आप बराबर पानी पी रहे हैं।
पी रहे हैं,
तो पथरी रोकने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट कारक पानी बता दिया मैंने।
पानी होना चाहिए।
पानी शुद्ध होना चाहिए, छना हुआ होना चाहिए, उसमें बहुत ज़्यादा खारा या इस तरह से पानी नहीं होना चाहिए, उसकी मात्रा सही होनी चाहिए।
जी जी
दूसरा कारण है अपन खान पान में साइट्रस फ्रूट्स को सम्मिलित करें।
जी।
साइट्रस फ्रूट्स क्या होते हैं, जैसे नींबू, संतरा, मौसमी, जो ये फल होते हैं इनमें साइट्रिक एसिड नाम का एक पदार्थ होता है, वो अपने शरीर में पथरी को नहीं बनने दे।
नहीं बनने देवे हैं,
तो नींबू आमतौर पर हर घर में मिल जाता है, तो अपन कोशिश करें कि एक नींबू रोज़ लें अपन खाने में, तो वो एक तरह से दवाई का भी काम करेगा और पथरी को बनने नहीं देगा। तीसरा अपन इसमें ये देख सकते हैं कि अपन जैसे कोका कोला ये ड्राई फ्रूट्स, ये बहुत ज़्यादा मात्रा में अगर पथरी बन रही है तो ये बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं लें नहीं लें।
नहीं लेने।
ड्राई फ्रूट्स हैं, कोका कोला है, चॉकलेट्स हैं, ये पथरी को ज़्यादा बनाती है। चौथा एक बहुत इंपॉर्टेंट, पानी के बाद अगर किसी की पानी और साइट्रस फ्रूट्स के बाद अगर कोई इंपॉर्टेंट कारण आता है वो होता है नमक।
हम्म।
सोडियम क्या होता है, अगर अपन ज़्यादा लेंगे तो पथरी ज़्यादा बनेगी।
अच्छा,
उसका कारण क्या होता है कि जब अपन ज़्यादा सोडियम खाते हैं तो जब किडनी सोडियम को बाहर निकालती है, निकाल निकालने नहीं देती, क्योंकि सोडियम एक इंपॉर्टेंट लवण है, किडनी उसको रिजर्व रख लेती है, अपने पास रखती है, उसके बदले में कैल्शियम को छोड़ती है वो।
रख लेती है अपने पास बस।
तो कैल्शियम को छोड़ती है तो यूरिन में कैल्शियम ज़्यादा होगा तो पथरी ज़्यादा बनेगी।
अच्छा,
तो जब अगर नमक अपन ज़्यादा लेंगे तो वो किडनी को ज़्यादा कैल्शियम छोड़ना पड़ेगा और पथरी ज़्यादा बनेगी। तो सीधे स्पष्ट शब्दों में अगर पथरी को अपन को रोकना है, पानी उचित मात्रा में लें, नमक कम लेना है, नींबू संतरा ज़्यादा लेने हैं, बाकी जो चीज़ें हैं उनका थोड़ा थोड़ा ध्यान रखें।
खूब पीना। हम्म।
बीज वाली सब्जियां कहते हैं अपन, पर बहुत ज़्यादा कारण नहीं होता। अगर ऊपर वाले तीन चीज़ों का अपन ध्यान रखेंगे तो बाकी सब चीज़ें नगण्य हो जाती हैं।
ये बहुत ही बढ़िया बात आपने बीच में निकाल दी कि बीज वाली सब्जी ने आपने दूर रखना चाहिए या कम आप कर सका।
बीज वाली सब्जी,
लेकिन डॉक्टर साहब आमतौर पर लोग आपने सलाह देवे हैं, भाई ताने पथरी है ना तो भिंडी मत खाजो, टमाटर मत खाजो, पालक मत खाजो, मिर्ची मत खाजो, जिमें भी बीज है, अमरूद मत खाजो।
हाँ देखिए ये पार्शियली सही बात है।
हम्म।
पार्शियली कैसे कि बीज के अंदर होता है ऑक्सलेट और कैल्शियम ऑक्सलेट स्टोन बनता है, लेकिन अगर अपन पानी पियेंगे और उचित मात्रा में कैल्शियम लेंगे, बेसिकली क्या होता है जो भी अपन खाना खाते हैं अपनी आंतों में पचता है।
हम्म। ठीक है,
ऑक्सलेट एक इस तरह का लवण होता है जो अपने मल द्वारा बाहर निकल जाता है अगर डाइट में कैल्शियम बराबर रहेगा तो।
निकल जाए,
अगर कैल्शियम नहीं होगा तो ऑक्सलेट एब्जॉर्ब हो जाएगा और वो किडनी से जाके छन के पेशाब के द्वारा निकलेगा, तो वहाँ स्टोन बनने की संभावना रहती है।
बढ़ सके है।
अगर अपने खान पान में अपन कैल्शियम लेंगे, कैल्शियम कैसे, जैसे दूध लेना है अपन को, कितना दूध लेना है, एक गिलास सुबह एक गिलास शाम को, या छाछ लेंगे तो उसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम रहता है।
हम्म।
वो कैल्शियम अपने जो खाने में जो ऑक्सलेट आया है उसको एब्जॉर्ब नहीं होने देगा और वो कैल्शियम ऑक्सलेट को मल द्वारा बाहर चला जाएगा। तो इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम उन बीज वाली सब्जियों से नहीं है।
जी। नहीं होगी,
हाँ, आप बीज वाली सब्जियाँ थोड़ी बहुत ले सकते हैं, लेकिन आपको पानी बराबर पीना है, आपको कैल्शियम बराबर मात्रा में लेना है, नमक कम लेना है और नींबू संतरा ज़्यादा लेना है। तो बीज वाली सब्जियों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ऊपर वाली चीज़ें, पानी और ये सब चीज़ें मिला के पचानवे परसेंट काम कर देती हैं, ये पाँच परसेंट रोल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आपने पचानवे परसेंट का ध्यान दे दिया तो पाँच परसेंट चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, परेशान नहीं करेंगे।
परेशान नहीं करेंगे। डॉक्टर साहब बहुत ही सही बात बताई आपने। बहुत सारा लोग आज सोचे हैं कि भाई अगर आपने पथरी है तो दूध बंद कर देना चाहिए, दही बंद कर देना, कैल्शियम ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, लेकिन डॉक्टर साहब ने बोले हो कि आपने खाना में भरपूर मात्रा में कैल्शियम अगर है तो पथरी नहीं बनेगी, आपने परेशानी कम हो जाएगी। इसलिए आपने खान पीनो वैसे ही रखो और बीज वाली चीज़ें थोड़ी बहुत आप छोड़ सका, लेकिन पानी भरपूर मात्रा में आपने पीना चाहिए। डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब पथरी अगर हो भी गई है कि अगर बड़ी पथरी है या अटक गई है तो कहीं इको इलाज सिर्फ ऑपरेशन ही है?
जी, अगर पथरी अगर अटक गई है, गुर्दे में सूजन आना शुरू हो गया है, तो फिर हमें इंतज़ार नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो फिर धीरे धीरे किडनी को डैमेज करना शुरू कर देती है।
अच्छा।
अगर कहीं भी गुर्दे में या गुर्दे की नली में सूजन आ गई है तो फिर हमें उसको निकलवाना चाहिए। कुछ दवाइयाँ होती हैं जो दो से तीन दिन हम कभी-कभी सात दिन भी लेके देखते हैं कि छोटी-मोटी पथरी अगर नली में फंसी हुई है तीन एम एम, चार एम एम, पाँच एम एम, छः एम एम तक की, वो दवाई से निकलने का एक बार प्रयास कराते हैं।
हम्म।
लेकिन अगर पेन बहुत ज़्यादा है और गुर्दे में सूजन बढ़ती जा रही है तो फिर उसको निकलवाना चाहिए, क्योंकि गुर्दों गुर्दों को ख़राब करने में बीपी और शुगर के बाद अगर कोई सबसे महत्वपूर्ण कारण है तो वो अपना स्टोन ही है, पथरी हो सकती है।
पथरी हो सके है।
पथरी की वजह से ही किडनियाँ धीरे धीरे डैमेज हो जाती हैं और फिर जीवन भर रोगी है वो या तो डायलिसिस पे या गुर्दा प्रत्यारोपण कराने के बाद ही जिंदा रह पाता है।
जी जी। डॉक्टर साहब आपसे आ भी जानना चाहा कि भाई आपने शरीर में पथरी हो गई है गुर्दा में, तो अपनी कमर में हल्को हल्को दर्द शुरू हो जावे और कई बार दर्द बहुत ज़्यादा होवे, सिर्फ दर्द ही एक लक्षण है या कोई और लक्षण भी आपने शरीर में दिखे हैं?
जी देखिए, गुर्दे में पथरी जब बनती है तो दो तीन तरह के लक्षण आते हैं उसमें। एक लक्षण होता है कि अगर गुर्दे के अंदर पथरी पड़ी हुई है और वो रुकावट पैदा नहीं कर रही है तो वो धीरे धीरे गुर्दे को तो ख़राब करती है, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा तेज़ पेन नहीं होता।
हम्म।
तेज़ पेन जब होता है जब वो रुकावट पैदा करती है, इसको कोलिकी पेन बोलते हैं। उसमें दर्द के साथ में उसको जी मितलाता है, उसका उल्टी जैसा मन करता है, पेशाब में जलन हो सकती है, पेशाब लाल रंग का आ सकता है, और इस तरह के उसको सिम्टम्स आते हैं।
उल्टी भी हो सके है।
कई बार रेफर्ड पेन भी होता है। रेफर्ड पेन मतलब दिक्कत तो कहीं है और सिम्टम कहीं और का आता है।
हम्म हम्म।
जैसे अगर गुर्दे में पथरी है तो उसके अंडकोश जो होते हैं पुरुषों में, उसमें अंडकोश में उसको दर्द हो सकता है।
हम्म।
साथ में दर्द है वो पीछे की तरफ बैक पेन भी जा सकता है। फिर अगर नली में जाके पथरी फंस जाती है तो बहुत तेज़ सीवियर पेन होता है, उल्टी जैसा मन करता है, उल्टी हो भी सकती है। और अगर इन्फेक्शन भी साथ में हो गया तो उसको हाई ग्रेड फीवर आ सकती है, बुखार भी हो सकती है।
बुखार भी हो सके तेज।
तो अगर इस तरह के सिम्टम्स होते हैं, इस तरह के लक्षण होते हैं, तो हमें बहुत जल्दी डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, सलाह लेनी चाहिए।
जी डॉक्टर साहब, अपनी बात ने आप ख़त्म नहीं करा क्योंकि पथरी पे एक सवाल और आवे है कि अगर एक बार पथरी आपने ऑपरेशन से निकलवा दी है फिर दोबारा शरीर में हो जाए तो फिर आपने क्या करना चाहिए?
अगर पथरी बन गई है दोबारा से, तो पथरी अगर एक बार बन जाती है तो तो उसको निकलवाना ही है।
हम्म।
अगर वो उस साइज़ की है कि वो रास्ते को रोक रही है, किडनी को नुकसान पहुंचा रही है, किडनी के अंदर जैसे पाँच छः सात एम एम की पथरी होती है और वो रुकावट पैदा नहीं कर रही होती है, तो हम कुछ दवाइयाँ दे करके खान पान के ध्यान से एक बार उसको कंजर्वेटिव मैनेजमेंट जिसको बोलते हैं, मेडिकल मैनेजमेंट, वो देते हैं। लेकिन अगर वो साइज़ में बढ़ती जा रही है और रास्ते को रुकवा रही, रोक रही है, ऑब्स्ट्रक्शन यानी रुकावट पैदा कर रही है और उसकी वजह से पेन हो रहा है, तो फिर उसको निकलवाना ही पड़ता है। आजकल नई विधियाँ आ गई हैं जिससे दोबारा पथरी बनती भी कम है, जैसे दूरबीन के द्वारा या लेज़र के पद्धति। लेज़र पद्धति जिसमें ये होता है कि गुर्दे में बहुत कम नुकसान होता है, पेशाब के रास्ते से ही दूरबीन द्वारा उस लेज़र से उस पथरी को पूरा बिल्कुल उसको मिट्टी जैसा डस्ट बना देते हैं और पेशाब के रास्ते से ही निकल जाती है।
जी जी।
बाहर से देखने से पता ही नहीं चलता कि इसका ऑपरेशन भी हुआ है।
जी।
तो अगर पथरी बन गई है और वो किडनी को ख़राब कर रही है और दर्द है तो तो उसको निकलवाना ही पड़ेगा। हाँ, उसको अपन भविष्य में खान पान के द्वारा या मेडिसिन के द्वारा हम उसको रोक सकते हैं बनने से, लेकिन अगर ये एक बार बन जाती है और वो किडनी को ख़राब कर रही है तो फिर अपन को उसको निकलवाना ही चाहिए।
जी जी। तो डॉक्टर साहब कहीं बार बार ऑपरेशन कराना सही है, परेशानी नहीं हो भी में?
देखिए, ऑपरेशन की परेशानी तो अपनी है ही, लेकिन अगर नहीं निकलवाएंगे और किडनी डैमेज हो जाती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशानी हो सकती है।
है, तो भी आपने परेशानी हो सके। एक सवाल और आ रहा है कि भाई लोग कह रहे हैं कि भाई अगर दूरबीन से आप पथरी निकलवावा तो पथरी दोबारा हो जाए, लेकिन अगर चीर फाड़ करके आप ऑपरेशन से निकलवा तो फिर पथरी दोबारा नहीं हुए। ई में काई भेद है?
नहीं, ये बहुत बड़ा मिथ है। चीर फाड़ का ऑपरेशन आजकल कहीं भी अच्छी जगह पे नहीं होता, चाहे वो पहले आज से बीस साल पहले जब ये सुविधाएं नहीं थी।
नहीं होवे
हालांकि चीर फाड़ की अभी भी बहुत कम इंडिकेशन होती है कि पथरी बहुत बड़ी है और वो दूरबीन के द्वारा उसमें मल्टीपल सेटिंग्स लगती हैं, तभी कुछ इंडिकेशंस बनती हैं चीर फाड़ की। बाकी तो दूरबीन के द्वारा आजकल नई विधियां आ गई जिसके द्वारा हम पूरी पथरी को निकाल सकते हैं। और चीर फाड़ में अगर आप खुद सोचिए, गुर्दे में अगर चीरा लग रहा है तो उसमें नुकसान पहुंचना स्वाभाविक ही है, और दूरबीन के द्वारा गुर्दे को नुकसान भी कम होता है।
जाहिर, बिल्कुल बिल्कुल
गुर्दा एक छोटी-छोटी कोशिकाओं से मिलकर बना होता है जिसको नेफ्रॉन्स बोलते हैं, तो अगर चीरा लगेगा तो वो नेफ्रॉन्स भी लॉस होंगे। तो किसी भी अच्छी जगह पे दूरबीन के द्वारा ही ऑपरेशन या लेज़र के द्वारा ही ऑपरेशन होता है। चीर फाड़ की बहुत कम इंडिकेशंस होती हैं। ये मानिए कि एक हज़ार ऑपरेशंस में कोई एक ऑपरेशन चीर फाड़ से होता है।
चीर फाड़ से हो सके।
डॉक्टर साहब जी हाँ, अभी आपने पहले बताया हो कि अगर एक आम व्यक्ति दिन में सात आठ बार पेशाब जा रहे हो, भर के पेशाब जा रहे हो, तो भी की गुर्दा सही है, लेकिन अपना जो बड़ा बुजुर्ग है बिने रात में बड़ी कई बार परेशानी हो है, कई कई बार उठ के बार बार पेशाब जाना पड़े, तो कहीं किडनी सही है या कोई और परेशानी भी में हो सके है?
हाँ, देखिए किडनी तो सही है क्योंकि पेशाब तो बन ही रहा है, परंतु ये कारण होता है ओल्ड एज में ग्रंथि होती है पेशाब के मार्ग में जिसको प्रोस्टेट बोलते हैं, गदूद बोलते हैं। तो प्रोस्टेट की वजह से ये समस्याएं आती हैं बुज़ुर्गों में, खासकर पचास साठ साल के बाद में।
अच्छा।
उसमें आ, मैंने जैसे बताया गुर्दों से पेशाब बन के पेशाब की थैली में आता है, पेशाब की थैली से जुड़ी हुई ग्रंथि होती है प्रोस्टेट। ये प्रजनन के समय काम आती है, लेकिन ओल्ड एज में ये बढ़ती जाती है और रुकावट पैदा कर देती है।
अच्छा।
उसकी वजह से पेशाब पूरा निकल नहीं पाता। इसकी वजह से सिम्टम्स आते हैं कि रात को बार बार पेशाब जाना पड़ता है या दिन में भी बार बार जाना पड़ता है, करने के बाद में संतुष्टि नहीं मिलती, ऐसा लगता है कि पेशाब अभी रह गया है, दोबारा जाना पड़ेगा, और जब करने जाते हैं तो एकदम से नहीं आता, हेजिटेंसी रहती है कि अभी थोड़ी देर और रुकना पड़ता है, फिर पेशाब आता है, पेशाब की धार भी पतली आती है, और इसके साथ में अर्जेंसी सिम्टम्स भी आ जाते हैं कि रुका नहीं जाता, फिर तुरंत जाना पड़ता है, नहीं जाए तो कभी कभी निकल भी जा निकल भी जाता है।
रह गया है फिर बार जी जी जी। निकल भी जाए।
तो इस तरह की ये सम, समस्याएं बुज़ुर्गों में खासकर रहती हैं। इसके लिए डॉक्टरी सलाह की ज़रूरत होती है, कुछ दवाइयों से काम चल जाता है, पर अगर इतनी समस्याएं हैं कि उसकी वजह से गुर्दे ख़राब हो रहे हैं, गुर्दों में सूजन आना शुरू हो गई, तो फिर ये एब्सोल्यूट इंडिकेशन यानी कि परम आवश्यकता हो जाती है ऑपरेशन की। ऑपरेशन भी इसमें भी जैसे मैंने बताया दूरबीन से या लेज़र से होता है, आ, कोई चीरा नहीं लगता, पेशाब के रास्ते से दूरबीन जाती है और उसको गदूद को निकाल देते हैं, और इसमें कहीं कोई टाँका चीरा कुछ नहीं लगता, मरीज़ को एक दो दिन में डिस्चार्ज कर देते हैं और बिल्कुल अपना वो स्वस्थ जीवन जी सकता है,
अच्छा। जी सके और बीने बाद में परेशानी नहीं है और रात रात जगबा की भी जरूरत नहीं पड़े।
ज़रूरत ना पड़े।
डॉक्टर साहब आ एम सी एच काई हुए है आपका, या में लिखी हो कि भैया आप गोल्ड मेडलिस्ट हो, आपने इनाम भी मिलेड़ो है और आप बहुत अच्छी रैंक में भी आए हो, तो या एम सी एच काई है?
एम सी एच ये यूरोलॉजी की सबसे टॉप डिग्री होती है। जैसे एम बी बी एस करने के बाद स्पेशलाइजेशन होता है जिसमें एम एस जनरल सर्जरी, फिर स्पेशलाइजेशन के बाद में सुपर स्पेशलाइजेशन होता है। इसमें ये एम सी एच यानी मास्टर इन कायरुर्गी, ये सुपर स्पेशलिटी डिग्री होती है यूरोलॉजी की। जैसे मैंने बताया मूत्र एवं Gurda Rog. मैंने मेरा एम सी एच कैलकाटा से किया और वेस्ट बंगाल से। कैलकाटा में पूरी यूनिवर्सिटी में मैं टॉपर था।
जी जी।
मेरी संस
तो आपने दर्शकों ने भी बता दिया कि आज की जो चर्चा हो रही है भाई वो विशेषज्ञ हैं, जो भी सलाह आपने दे रहे हैं खान पीन में आपने ध्यान रख बाकी भी ने सही सही तौर पर आपने जीवन में अपनाना चाहिए। डॉक्टर साहब कभी कोई ऐसी जटिल समस्या भी आई कि बहुत बड़ो ऑपरेशन है जो बहुत ज़्यादा परेशान करने वालों हो, लेकिन वो आसानी से हो गयो?
हाँ, एक मुझे पेशेंट याद आ रहे हैं, उनके किडनी में कैंसर था और वो किडनी का कैंसर खून की रक्त नलिकाओं से बहता हुआ हार्ट के भी जो निचला चैम्बर, हार्ट में चार चैम्बर होते हैं, आलिंद और निलय, तो वेंट्रिकल या निलय में जा कर के वहाँ वो कैंसर फैला हुआ था। तो कार्डियोथोरेसिक सर्जन और पूरी एक टीम बना करके हमने ये ऑपरेशन किया, पूरे कैंसर को हार्ट से निकाल के, पूरी खून की नसों से निकाल करके वो गुर्दे को निकाला और मरीज़ उस टाइम बिल्कुल स्वस्थ होकर हमने उनको घर भेजा। बहुत चैलेंजिंग ऑपरेशन था, कई जगह वो जाके आए थे। तो इस तरह के वो इस तरह का विश्व का तीसरा ऑपरेशन था जिसमें इतना बड़ा कैंसर और यहाँ तक निकाला, तो
तो यह तो बहुत ही बड़ी उपलब्धि है कि वो ऑपरेशन जो है वो सफल तरीका से हो गया।
वो सफल तरीके से हुआ।
डॉक्टर साहब, कहीं गुर्दा में भी कैंसर हो सके? जी हाँ, थे बताया कि गुर्दा से होता हुआ ऊपर चलोगे और बटे कैंसर हो, तो कहीं गुर्दा में भी कैंसर की परेशानी हो सके?
जी हाँ, मैं कैंसर गुर्दे में भी हो सकता है, गुर्दे की नली जिसको यूरेटर बोलते हैं उसमें भी हो सकता है, पेशाब की थैली में भी कैंसर हो सकता है और जो यूरेथ्रा होता है उसमें भी कैंसर हो सकता है, और प्रोस्टेट में यानी जो गदूद में बता रहा था उसमें भी कैंसर।
जी जी। उसमें भी हो सके।
तो गुर्दे में कैंसर भी हो सकता है। उसके लक्षणों को कैसे पता चलता है कि पेशाब में अगर ब्लड आ रहा है, खून आ रहा है, खासकर पचास साल की उम्र के बाद, तो वो नाइन्टी परसेंट कैंसर की तरफ ही जाता है। अगर पेशाब में ब्लड आ रहा है, उम्र ज़्यादा है, कम उम्र में पथरी ज़्यादा मुख्य कारण रहती है और ज़्यादा उम्र में कैंसर मुख्य कारण रहता है।
हम्म।
तो अगर पेशाब में ब्लड आ रहा है, आपका शरीर है वो कमज़ोर होता जा रहा है, आपको वीकनेस आ रही है, खान पान में मन नहीं लग रहा, तो ये बहुत महत्वपूर्ण लक्षण है कैंसर के।
जी, तो डॉक्टर साहब ई के लिए भी आपने पूरा पूरा ध्यान रखना चाहिए और लक्षण देखता रहना चाहिए कि भाई आप पेशाब जावा तो आपने परेशानी तो नहीं हो, जलन तो नहीं हो, खून तो नहीं आ रहे हो। अगर ऐसी कोई भी परेशानी है तो डॉक्टर साहब से तुरंत आपने सलाह लेनी चाहिए। डॉक्टर साहब, आपने अपना युवक युवती की बात कर ली, बुजुर्गा की बात कर ली, टाबरा की बात रहे कि टाबरा में पेशाब संबंधी यानी गुर्दा से संबंधित कौन कौन सी परेशानी हो सके है?
बच्चों में जो सबसे ज़्यादा देखने को आती है, उनके आगे की जो चमड़ी होती है वो चिपकी हुई होती है, जिसको फाइमोसिस बोलते हैं हमारी भाषा में।
हम्म।
उसकी वजह से गुर्दों पे जोर पड़ता है, जो बहुत ही ईजिली क्योरेबल डिजीज़ है, जिसको सुन्नत का ऑपरेशन बोलते हैं।
हम्म।
दूसरी समस्या आती है कि उनका जो छिद्र है वो नॉर्मल जगह से ओपन नहीं होता है और नीचे से ओपन होता है, तो वो भी ऑपरेशन से ठीक हो जाते हैं।
हम्म। ठीक हो सके है,
खान पान का बच्चों में भी अपन को ध्यान रखना चाहिए कि बच्चों में भी पथरी बनने की संभावना रहती है।
बढ़ सके है। तो खासी खासी बात आप यही बोल सका कि आज की Chouapl में जो चर्चा हुई वह आई हुई है कि भाई खान पीन को पूरा ध्यान रखना है, साफ सफाई को ध्यान रखना है और पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है अगर आपने गुर्दा ने स्वस्थ रखना है तो। डॉक्टर साहब थे आया और इतनी चोखी जानकारी, विशेषज्ञ के रूप में जानकारी दी के लिए थाको बहुत बहुत धन्यवाद देवा।
बहुत बहुत धन्यवाद।
और अब मैं चाला फिर मिलांगा एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए राम राम साहब।